बात कर लेते हैं पंजाब रिपोर्ट की जिसमें आज हम बात करेंगे सूबे के स्वास्थे मंत्री सुर्जीद कुमार जियानी की विधान सबा हलके फार्जिल काकी इस हलके के लोग गंदे पानी की सप्लाई से बेहत परिशान हैं जहां सत्ता पक्ष इस समस्या से ने पटन के दावे कर रहा है वहीं विपक्ष सरकार की कोशिशों को नकारा करार दे रहा है ग्राउंड जीरो से देखिए हमारी एक खास रपार्ट फाजल का विधान सभाक्षेत्र पंजाब सूबे का एक सीमा वर्ती हलका है जहां करीब 66 गाउं पाकिस्तान की सीमा से लगते हैं साल 2012 में इस हलके से सुजीत कुमार जियानी विधायक चुने गए मंत्री जी का दावा है कि उन्होंने हलके में काफी विकास किया पानी की टंकियों की निर्मार अस्पतालों में सुविधाय बढ़ाने प्रस्तावित मेडिकल कॉलेज और हलके में जगे जगे आरो सिस्टम लगवाने समीत दूसरे कई विकास कारें को गिनवाते वो नजर आ रहे हैं दावा करते हैं कि हलके में हुए विकास को लेकर विरोधी उनसे बहस नहीं कर सकते लोगों की संतुष्टी को लेकार स्वास्चे मंत्री का कहना है कि सौफी सदी संतुष्ट तो किसी को नहीं किया जा सकता वो बस काम कर सकते हैं जबकि कॉंग्रेस वराम आदमी पार्टी ने स्वास्च मंत्री के दावों को खारिच कर दिया कॉंग्रेस नेता डॉक्टर M.K. रिन्वा स्वास्च मंत्री के विभाग को लेकर ही उन्हें चुनाती दे रहे हैं कहते हैं कि अस्पतालों में लोगों को सुविधाय देने की जगए जादातर मामलों में महज रेफर कर दिया जाता है उनका कहना है कि हलके की किसानों की हालत बेहद खराब होती जा रही है और अब आप जाके गेट पे खड़े हो जाई है और परची देखोगे तो कम से कम 50% लोगों के उस पे आउड़ोर स्लिप पे रेफर टू जीजेस मेडिकल कॉलिज फूरीज को लिखा होता है और वहाँ पे जितने स्पेशलाइस सर्विसिज हैं मुझे बड़ा अफसोस होता है भी दो सर्जन लगा रखे हैं लेकिन कोई सर्जिरी नहीं हो रही है इस कोप तो है पर क्योंकि यह सारा यहाँ पे एग्रो बेस इंडिस्ट्री आज तक चल पाई है पहले किसी जमाने में जब कॉटन बहुत होती थी तो कॉटन फेक्ट्री आथी अब उसके बाद शेलर लगे लेकिन आज दोनों की हालत बहुत ही चिंता जिनक होई है बहुत घाटे के अंदर चल रहे हैं दूसरी तरफ आमादमी पार्टी गंदे पानी की सप्लाई का मुद्दा उठा रही है पार्टी की तरफ से फाजल का हलके से उमीदवार समर वीर सिंग का कहना है कि पीने का पानी इस कदर खराब है कि छोटे बच्चों पर उसका बेहत गंफीर असर हो रहा है इसे पीने से बच्चे आँखों की रोश्णी खो रहे हैं हलके के लोगों की विकास और सुविधाओं पर मिली जुली प्रदिक्रियाएं है गंदा पानी मुख्य समस्या में से एक है पर आरो सिस्टम लगने से कुछ राहत है वहीं तूटी सडकें भी बड़ा सवाल उठा रही है तो पानी की साथ पीनाला के नहीं पीनाला पानी पीनाला आजांदा जंगाल जी आजांदी फाजल का हलका भी दूसरे हलके की तरह बुनियादी समस्याओं से अच्छूता नहीं है जिसमें गंदे पानी की समस्याओं और तूटी सडकों पर विधायक जी से जनता जरूर जवाब मांगेगी फाजल का में भी कए नए और प्राने खेलाडी मदान में कूद पड़े हैं और इस बर कौन सा खलाडी जीत कर चंडी गड़ पहुंचेगा जे फैसला हलके के लोगों ने करना है कैमरे में नचूनी मनियास के साथ जक्तार बुलर जी मीडिया फाजल का